साथियों नमस्कार, मैं HarishChandraBurnwal. आजकल एक फिल्म की बड़ी चर्चा हो रही है दोस्तों। छुट्टी का दिन है, अगर नहीं देखा है तो देखिएगा, Article 370। बड़े दिनों के बाद किसी फिल्म की चर्चा हो रही है। वैसे तो गायब ही हो गई थी और पता है कि उसमें कितना एक इकोसिस्टम काम करता है। तो जब Article 370 की बात हो रही है दोस्तों, तो मैंने सोचा क्यों ना आज आपको फिल्मों की दुनिया की सैर कराई जाए और बताया जाए कि आखिर सिल्वर स्क्रीन में कितना बड़ा बदलाव आया है। फिल्म Article 370 ने दोस्तों अपने पहले दिन ही thekashmirfiles के भी रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं और इसीलिए चर्चा हो रही है सारे मीडिया संस्थानों में। फिल्म ने पहले दिन 5 करोड़ रुपए की कमाई की, जबकि kashmirfiles ने पहले दिन 3.55 करोड़ यानी 3 करोड़ 55 लाख रुपए की कमाई की थी। ये कमाई अब आगे और बढ़ रही है, लेकिन बात कमाई की नहीं है दोस्तों, फिल्म की जमकर तारीफ हो रही है मीडिया में। जिन लोगों ने देखा उसके रिव्यू देखिए, ये देखिए, YamiGautam की ठोस एक्टिंग से एंगेजिंग बना रियलिटी की पोटली में बंधा फिक्शन। और Article 370 अगर है तो बड़े ध्यान से इस नंबर को भी गौर कीजिएगा, इस फिल्म से बहुत सारी चीजें पता चलेंगी। और ये रिव्यू देखिए, कश्मीर के दुश्मनों को बेनकाब करते हुए विषय की गहराई में उतरती है Article 370। जानते हैं दोस्तों, लोगों को भूल जाने की बड़ी बीमारी होती है और खास करके मैं तो मीडिया में देखा है, मैंने मीडिया में ऐसा होता है ना कि एक खबर अभी चलाई है उससे उलट कर दूसरी खबर दिखा दीजिए, लोगों को फर्क नहीं पड़ता और लोग सोचते हैं कि लोग भूल जाते हैं, ये सारे लोग जो एलिट क्लास के लोग हैं। और इसीलिए इन फिल्मों की चर्चा जरूरी है। अब ये फिल्में क्यों महत्वपूर्ण है पहले मैं आपको ये बताता हूं, क्योंकि माना जाता है कि कहानियां समाज का वो दर्पण होती हैं जिसमें हमें बदलते समाज का चेहरा दिखाई देता है। अब जैसे मैं आपको बताऊं, प्रेमचंद, उनकी मशहूर कहानी गोदान ले लीजिए या कोई भी ले लीजिए। आजादी के पहले के कालखंड में किसी गांव या समाज या किसान की स्थिति को देखना हो तो आप पढ़ लीजिए, वो पूरी कहानी हमारे सामने रख देता है, पूरा बिंब खड़ा कर देता है और ये इतिहास कर ही नहीं सकता दोस्तों। वैसे ही आज के दौर में लिखी गई कहानियां जो सिनेमा के पर्दे पर हमारी आंखों के सामने जीवंत हो रही है, वे उस सच्चाई की दास्तां हैं जो वर्तमान इतिहासकारों की आंखों के सामने नहीं आती है। अभी आपको मैं एक हाल ही में सिनेमा के पर्दे पर एक फिल्म है बस्तर द नक्सल स्टोरी, इस नाम से ये हमारी आंखों के सामने आई। और ये कहानी दोस्तों इतिहास के उस हिस्से के बारे में बड़े ध्यान से सुनिए, जब छत्तीसगढ़ के बस्तर में सेना के छिहत्तर जवानों को नक्सलियों ने बड़ी बेरहमी से मार दिया था। तो इन जवानों की मौत पर जेएनयू है ना अपना, वहां बैठे विद्यार्थियों ने जश्न मनाया था। और ये फिल्म 15 मार्च को रिलीज हो रही है। याद रखिए, इतिहास में कई कहानियां होती हैं, लेकिन हम किन कहानियों को देखते हैं ये इस बात पर निर्भर करता है कि इन कहानियों को लिखने वाले की सोच क्या है। अब जब सेना के जवानों के मारे जाने पर खुशी मनाने की सोच रखने वाले इतिहास की कहानियां लिखते हैं तो फिर तो यही होगा ना, फिर तो Article 370 जैसी कहानी भी नहीं आएगी। कौन दिखाएगा आपको? और इसीलिए Article 370 का रिलीज होना दोस्तों बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस फिल्म में भी इतिहास की वो कहानी है जिससे जम्मू कश्मीर में आतंकवाद को पनपने का मौका मिला और जिसका अंत भी Article 370 के अंत के साथ शुरू हो गया। क्या लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम इतिहास के इस रहस्य पर से पर्दा हटाने देता? कभी नहीं। और तभी आज हमें एक और फिल्म बता रहा हूं, AakhirPalaayanKabTak। इस तरह की फिल्में, इस तरह की कहानियों वाली फिल्में देखने को मिल रही हैं। अब ये भी जम्मू कश्मीर से जुड़ी हैं और जानते हैं घटनाएं क्या हैं। इसमें कश्मीरी पंडितों के जमीनों को वक्फ बोर्ड, वक्फ बोर्ड कब्जा कर लेता है, वक्फ की जमीन घोषित कर देता है। और फिर वो लोग क्या करेंगे? वो जम्मू कश्मीर से भागने के लिए मजबूर होना पड़ता था। कश्मीर के इन्हीं पंडितों के पलायन के दर्द से भरी हुई जो घटनाएं इतिहास में दर्ज हैं दोस्तों, उसी को ये फिल्में सामने रख रही हैं। और ऐसी एक और फिल्म की बात आपके सामने बताना जरूरी है, thekashmirfiles। इसमें भी तो यही था। यहां लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम इतिहास के पन्नों से कश्मीरी पंडितों के दर्द और पलायन को निपटाने में लगा था। वहीं अब आप आ जाइए केरल में, तो यहां धर्म परिवर्तन के साथ-साथ पनप रहे आतंकवाद को भी दबाने का काम कर रहा था। लेकिन ये फिल्म 5 मई 2023 को रिलीज हुई। आपको सारी फिल्में एक-एक करके बता रहा हूं, क्योंकि द केरल स्टोरी ने भी इसी खेल को ध्वस्त किया था दोस्तों। और हम सब जानते हैं कि इतिहास का रंग कैसे बदला जाता है। इसे समझने के लिए इन फिल्मों की कहानियों से बेहतर और कोई तरीका हो ही नहीं सकता। इतिहास को किस तरह से दबाया जाता है, इसका एक और उदाहरण है दोस्तों, कोविड में भारत के वैज्ञानिकों द्वारा तैयार की गई कोविड वैक्सीन।
लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम की तो हमेशा यही कोशिश रही कि इस वैक्सीन से जुड़ी कहानियां, घटनाएं समाज से दूर रहे, पता न चले। लेकिन TheVaccineWar फिल्म ने लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम के उस प्रयास को भी खत्म कर दिया, थाम लिया। याद कीजिए 2020 से 2022 के कालखंड में किस तरह से देश के वैज्ञानिकों और सरकार ने मिलकर वैक्सीन तैयार की और देश के 140 करोड़ लोगों का टीकाकरण किया। इस पर तो हर तरफ मौन ही है, कौन बोलेगा? लेकिन 2 अक्टूबर 2023 को जब ये फिल्म रिलीज हुई तो उसने इस मौन को तोड़ा, लोगों को याद दिलाया। इसीलिए एक बार तो लगता है मुझे कि यदि हमारे पास फिल्म का माध्यम नहीं होता, आप सोचिए दोस्तों, तो हम अपने इतिहास और वर्तमान की घटनाओं के उन आयामों को क्या देख पाते जिन्हें लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम कभी दिखाना नहीं चाहता। मैं आपको एक ऐसी ही घटना बताता हूं। ISRO के वैज्ञानिक श्री नाम्बी नारायणन, उनके जीवन को याद कीजिए। ये जो कहानी है ना, रॉकेटरी दी नंबी इफेक्ट, इस फिल्म में देखने को मिलती है। इनकी कहानी सुनेंगे ना तो रूह कांप जाएगी। जिस नाम्बी नारायणन ने देश में रॉकेट को तैयार करने के लिए अपना पूरा जीवन खपा दिया, जब वो रॉकेट बनाने और उड़ाने की तकनीक पर कामयाब होने वाले थे, तभी केरल की वामपंथी सरकार ने साजिश के तहत देशद्रोह के जाल में उन्हें फंसा दिया, जेल में डाल दिया। कई सालों तक मुकदमा चला और उसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें दोष मुक्त करते हुए केरल सरकार को दोषी ठहराया। फिल्म नहीं आती पता चलता। और 2019 में इन्हें देश ने तीसरे सबसे बड़े नागरिक सम्मान PadmaBhushan से सम्मानित किया। अब आप सोचिए, जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम नाम्बी नारायणन के योगदान को, उनकी देशभक्ति को भुला देने की साजिश रच सकता है, वो भारत की सांस्कृतिक और आध्यात्मिक संपदा के स्रोत भगवान राम के इतिहास, उनके महत्व को भुलाने के लिए क्या नहीं कर सकता है, क्या नहीं किया। बल्कि इसने तो भगवान राम के अस्तित्व को ही नकार दिया दोस्तों। जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम भारत के मूल को ही मानने से इनकार करता है, उसके इतिहास को झूठा साबित करने के लिए फिल्म एक सशक्त माध्यम बनकर हमारे सामने खड़ी हुई है। और ये काम फिल्म 695 में हुआ है, ये नई फिल्म है। इस फिल्म में श्री राम के अस्तित्व और उनके जन्म स्थान के लिए 500 सालों के संघर्ष की घटनाओं को हमारे सामने रखा गया है। अब ये जो लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम है, इसने इतिहास की उन घटनाओं को भी दबाने का काम किया दोस्तों, जिससे उस पर देश के लोकतंत्र की मर्यादाओं को खत्म करने का दोष लगता है। जहां ये काले पन्नों में इनका नाम अंकित होगा ना, उसको मिटाते हैं, लेकिन इस दोष को भी हमारे सामने लाने का काम एक और फिल्म कर रही है और इसका नाम है emergency.
देख लीजिए, 14 जून को रिलीज होगी, कंगना रनाउत है और इस फिल्म में emergency के कालखंड के उन काले कारनामों को देखने को मिलेगा जिसे इतिहास के पन्नों में दफन कर देने का काम किया गया। इसीलिए सारी फिल्में आपको एक एक करके बता रहा हूं। लेफ्ट लिबरल इतिहासकारों ने उन क्रूरताओं को दबना, दबाने का काम किया दोस्तों, जिससे इसी को सिस्टम की बदनामी ना हो। उसी तरीके से उन व्यक्तित्वों के चरित्र को भी छोटा करने का काम किया गया जो इन्हें पसंद नहीं थे, वो इनके सिस्टम के नहीं थे, लेकिन वो महान जरूर थे। अब मैं आपको एक और फिल्म के बारे में बताता हूं, SwatantryaVeerSavarkar, कितना उनको बदनाम किया गया। अब ये फिल्म आई, इस फिल्म से हमें उस दौर की घटनाओं और उस व्यक्ति के बारे में जानने को मिलेगा जिसे हर बार कमतर बताने का प्रयास इस इकोसिस्टम के इतिहासकार करते रहे। इस इकोसिस्टम को दोस्तों अपने विचारों से रोक देने वाले एक और महान व्यक्तित्व हैं अटल बिहारी वाजपेयी। उनको भी इतिहासकारों ने वो स्थान नहीं दिया जितना वे कांग्रेस और अन्य नेताओं को देते हैं। और इसी भ्रम को तोड़ने के लिए 19 जनवरी 2024 को एक फिल्म रिलीज हुई, मैं अटल हूं। देख रहे हैं ना कितनी फिल्में आ रही हैं और ये क्यों आ रही हैं, इसको समझना कोई रॉकेट साइंस नहीं है दोस्तों। लेकिन मैं एक और व्यक्ति के बारे में बताता हूं जिसके बारे में तो इतिहास के पन्नों में कम लिखा गया, क्योंकि वो निर्भीक, निडर और साहसी थे। वो कोई और नहीं, स्वतंत्र भारत के पहले फील्ड मार्शल जनरल मानिकशॉ थे, जिन्होंने देश की रक्षा को अपना सबसे बड़ा आदर्श माना था। उनके IndiraGandhi के साथ बड़े गहरे मतभेद रहते थे दोस्तों, फिर भी 1971 में उनके ही कारण भारत को बांग्लादेश युद्ध में विजय मिली थी। उनकी भी कहानी है और ये फिल्मों के जरिए। तो कुल मिलाकर दोस्तों, देश के इतिहास का राष्ट्र जीवन में वही महत्व है जो हमारे जीवन में हमारे परिवार के दादा, परदादा, नाना और अन्य पूर्वजों से जुड़ी घटनाएं होती हैं। हम अपने परिवार के पूर्वजों की घटनाओं को याद करके गर्व भी महसूस करते हैं, तो उनकी गलतियों से दुखी होने के साथ-साथ सीखते भी हैं। कुछ अगर गलतियां हो गई तो सीखते हैं ना। लेकिन आप सोचिए, यदि घटनाओं को हमारे सामने तोड़ मरोड़ कर पेश किया जाता है तो होता क्या है, हम गर्व करने के बजाय आत्मग्लानि से भर जाते हैं। और ठीक उसी तरीके से हमें आत्मग्लानि से भरने के लिए लेफ्ट लिबरल इकोसिस्टम ने एक ऐसा इतिहास लिखा जिसे आज की फिल्में सही आयाम देने का काम कर रही हैं। क्योंकि राष्ट्र का भविष्य तभी बदलता है जब इतिहास को देखने का हमारा नजरिया बदलता है।
बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। उम्मीद है फिल्मों को लेकर एक जो सफ़र मैंने आपके साथ साझा किया, जिससे पता चलता है कि समाज की सोच कैसे बदल रही है और इसीलिए लोग भी उस प्रकार की फिल्में बनाने को मजबूर हुए हैं और यही आज की दौर की सबसे बड़ी सफलता है। बहुत बहुत धन्यवाद। आपसे निवेदन करता हूं कि आप मेरे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।